Pi Network की आज की इस video में आपको खुशामदीद कहते हैं। आज की इस video में हम बात करेंगे Pi Network की फ्यूचर वैल्यू के हवाले से कि फ्यूचर में Pi Network की वैल्यू क्या होने वाली है। Pi Network की वैल्यू को देखने से पहले आप सबको ये बात समझ लेनी चाहिए कि किसी भी कॉइन की वैल्यू किस तरह बनती है। इस बात को समझने के लिए हम सबसे पहले Binance नेटवर्क के अंदर चलते हैं और देखते हैं मुख्तलिफ कॉइन्स की वैल्यू, और रैंडमली हम किसी एक कॉइन को खोल लेते हैं, जैसे जिन। इस वक्त हम जिन की जो सर्कुलेटिंग सप्लाई है वो टू मिलियन है, यहाँ आपको नज़र आ रहा है। और अगर बात की जाए इसकी इन्वेस्टमेंट की तो वो है एटीन मिलियन। और अगर देखा जाए तो इन्वेस्टमेंट और टोटल सप्लाई या सर्कुलेटिंग सप्लाई के दरमियान क्या फ़र्क है, यहाँ पे अगर इन्वेस्टमेंट को डिवाइड कर दिया जाए सर्कुलेटिंग सप्लाई से तो उसकी बनती है वैल्यू। यहाँ कैलकुलेटर में आने के बाद आप सब देख सकते हैं कि इन्वेस्टमेंट को जब डिवाइड करते हैं हम सर्कुलेटिंग सप्लाई के साथ तो उससे बनती है इस कॉइन की वैल्यू जो कि हमें नज़र आ रही थी। इसी तरह हम किसी और कॉइन को भी चेक कर लेते हैं। रैंडमली हम कोई भी कॉइन उठा सकते हैं। ये आपको एक और कॉइन मिल जाता है एटी थ्री थाउजेंड इसकी टोटल, अ, यहाँ पे सर्कुलेटिंग सप्लाई है। और यहाँ पे जब इसकी टोटल इन्वेस्टमेंट की बात की जाए तो वो है थ्री पॉइंट नाइन थ्री बिलियन, जो कि बीटीसी को अच्छी वैल्यू देती है। सप्लाई और इन्वेस्टमेंट में इसी फ़र्क की वजह से बीटीसी को ये वैल्यू फोर्टी फाइव थाउजेंड डॉलर मिल रही है। इससे पहले हमने देखा गेनर के अंदर किसी भी कॉइन को उठाकर हमने हॉट कॉइन में भी देखा और इसके बाद हम लूज़र में चले जाते हैं और किसी भी कॉइन को रैंडमली उठा लेते हैं। और इस कॉइन की टोटल सर्कुलेटिंग सप्लाई 15.6 है और अगर इसकी इन्वेस्टमेंट की बात की जाए तो वो 22.9 मिलियन है। तो इन सब की वैल्यू को निकाल के देखते हैं और इस वैल्यू को भी आप अपने माइंड में रख लें। और चलते हैं कैलकुलेटर के ऊपर। जब हमने टोटल इन्वेस्टमेंट को डिवाइड किया टोटल सर्कुलेटिंग सप्लाई के साथ तो ये सेम वैल्यू आपको यहाँ पे नज़र आ रही है जो आपको उस ऐप के अंदर नज़र आ रही थी।
Pi Network की प्राइस प्रेडिक्ट करने से पहले आप सबको ये मालूम होना चाहिए कि Pi Network की टोटल सप्लाई कितनी है। अगर देखा जाए तो Pi Network की टोटल सप्लाई हंड्रेड बिलियन है। Pi Network के टोटल यूज़र बेस को देखते हुए Pi Network की टोटल वैल्यू टू बिलियन डॉलर को क्रॉस कर चुकी है। और बहुत से लोगों का ये भी मानना है कि Pi Network अपनी टोटल सप्लाई बर्न करता जा रहा है। अगर Pi Network अपनी 90% सप्लाई बर्न भी कर ले तब भी Pi Network के पास टोटल सर्कुलेटिंग सप्लाई कितनी बच जाएगी, तो वो होगी 10 बिलियन टोकन, तो pi Network के पास रह जाएंगे टेन बिलियन टोकन, जो कि इसके लॉन्चिंग डेट के ऊपर इनके पास टोटल सर्कुलेटिंग सप्लाई होगी। अब बात कर ली जाए अगर टेन बिलियन सर्कुलेटिंग सप्लाई के ऊपर Pi Network अपना ओपन मेननेट लॉन्च करता है तो इसको वन डॉलर प्राइस लाने के लिए कितनी इन्वेस्टमेंट दरकार होगी, तो वो होगी टेन बिलियन डॉलर। इसका मतलब ये है कि Pi Network one dollar price देगा अगर वो अपनी नाइन्टी परसेंट सप्लाई बर्न कर जाता है और इसके साथ साथ टेन बिलियन डॉलर इन्वेस्टमेंट इकट्ठे कर लेता है। अब देखते हैं Pi Network को टेन डॉलर प्राइस लाने के लिए कितनी इन्वेस्टमेंट दरकार है। वो है हंड्रेड बिलियन डॉलर, जो कि नामुमकिन दिखाई देता है। और Pi Network को हंड्रेड डॉलर प्राइस लाने के लिए थाउजेंड बिलियन डॉलर रिक्वायर होंगे, जो कि नामुमकिन है। ऐसा करने के लिए Pi Network को बिटकॉइन की सारी दौलत दरकार होगी। और अब हम हकीकत से रिलेटेड बात कर लेते हैं, क्या Pi Network अपनी नाइन्टी परसेंट सप्लाई बर्न कर पाएगा? तो इसका आंसर है नो, कभी नहीं। फ़र्ज़ कर लें Pi Network अपनी नाइन्टी परसेंट सप्लाई बर्न कर जाता है और टेन बिलियन सर्कुलेटिंग सप्लाई छोड़ देता है, तो वन डॉलर प्राइस लाने के लिए इसको टेन बिलियन डॉलर दरकार होंगे। फ़र्ज़ कर लें Binance और दूसरी एक्सचेंजेस और Pi Network खुद अपनी ये टेन बिलियन डॉलर की रिक्वायरमेंट पूरी कर लेता है, तब भी Pi Network अपनी टोटल प्राइस वन डॉलर ही दे पाएगा। अब ये क्वेश्चन पैदा होता है, क्या Pi Network अपनी वन डॉलर प्राइस स्टेबल रख पाएगा? तो इसका आंसर है नो। सबसे पहले जैसे ही Pi Network लॉन्च होगा तो तमाम लोग pi coin को सेल करना शुरू कर देंगे और अपने पैसे निकालना शुरू कर देंगे और इस सूरत में Pi Network का वन डॉलर प्राइस भी स्टेबल रखना मुश्किल हो जाएगा। और यही बात दुरुस्त है कि Pi Network maximum one dollar ही प्राइस दे पाएगा और उसके बाद कभी भी अपनी इस प्राइस को स्टेबल नहीं रख पाएगा। और दूसरी सूरत में Pi Network का हंड्रेड बिलियन सप्लाई के ऊपर वन डॉलर प्राइस देना कभी भी मुमकिन नहीं, क्योंकि इसके लिए Pi Network को हंड्रेड बिलियन डॉलर स्टार्टिंग में रिक्वायर होंगे। और आप सबका Pi Network की वैल्यू के हवाले से बड़े-बड़े ख्वाब देखना बहुत ही हमाकत है, यानी जो कि नामुमकिन दिखाई देता है। और Pi Network की ये वैल्यू सिर्फ और सिर्फ ख्वाब है। बहुत से लोगों का ये भी कहना है कि pi coin अब बार्टर सिस्टम और अशिया के लेन देन में इस्तेमाल होने वाला है और इसकी वैल्यू बहुत ज़्यादा आने वाली है, तो ये बात भी दुरुस्त नहीं। अगर Pi Network या pi coin बार्टर सिस्टम या फिर अशिया के लेन देन में इस्तेमाल भी हो, तब भी वो कभी भी डॉलर को क्रॉस नहीं कर पाएगा। डॉलर एक इंटरनेशनल करेंसी है जिसके पीछे सुपर पावर है।
और डॉलर को अशिया के लेन देन के हवाले से भी हराना मुश्किल दिखाई देता है। इसलिए Pi Network अशिया के लेन देन के मामले में भी डॉलर से कहीं पीछे है। अब हम बात करते हैं तो फिर डॉलर की ओरिजिनल प्राइस क्या आने वाली है। Pi Network अपनी 10% सप्लाई के साथ सिर्फ और सिर्फ वैल्यू 0.1 डॉलर से 1 डॉलर दे सकता है और इसी तरह 50% सप्लाई के साथ इसकी वैल्यू और भी बहुत ज़्यादा कम होने वाली है और 100% सप्लाई के साथ Pi Network की वैल्यू इतनी ज़्यादा कम होगी कि आपके होश उड़ा देगी। और सही बात कर दूं तो Pi Network के ऊपर प्री लॉन्च से पहले इन्वेस्टमेंट करना नहायत ही बेकार साबित होने वाला है।
अगर आपको video अच्छी लगी है तो video को लाइक कर दें और मेरे चैनल को सब्सक्राइब कर दें ताकि आने वाली मज़ीद इंफॉर्मेटिव videos आप तक बर वक्त पहुँच सकें।